हेलो दोस्तों, मैं हूं जुनैद और आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बता दूं, अगर आपका ड्रीम जॉब है ICICI Bank के अंदर तो ये 10 क्वेश्चन मस्ट हैं, पूछे जाएंगे आपसे, जरूर सुनिएगा। एक चीज़ और बता दूं, ये क्वेश्चन हमने अपने पेट से नहीं बनाए हैं, हमने बात की थी ICICI Bank के हायरिंग मैनेजर से दिल्ली, और उन्होंने मुझे बताया कि 10 क्वेश्चन में से आपके ये 8 क्वेश्चन ऐसे हैं जो हम हर कैंडिडेट से कहीं ना कहीं पूछ लेते हैं। तो भैया ये 8 क्वेश्चन के साथ साथ 2 क्वेश्चन ऐसे रखे हैं जो आईएएस का एग्जाम देने जाओ या पीसीएस का या फिर किसी भी तगड़ा इंटरव्यू का ये पूछे जाएंगे, इनसे तो आप नहीं बच सकते। 2 क्वेश्चन तो ऐसे हैं, लेकिन 8 क्वेश्चन वो हैं जो आईसीआईसीआई के एचआर ने हमें बताया कि ये आपने परफेक्ट लिखे हैं, ये तो हम हर बंदे से पूछते हैं। तो अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बनती है, इन क्वेश्चन को नोट डाउन कर लेना, इन क्वेश्चन को लिख लेना, इनकी अच्छे से और रिसर्च कर लेना। आंसर हम भी करने की कोशिश करेंगे। आपको लगता है सर ये बेटर आंसर नहीं है जो आपने बताया है, तो आप बेटर आंसर कमेंट में लिख सकते हो या बेटर आंसर के लिए गूगल भी कर सकते हो, यूट्यूब पे और किसी का वीडियो भी देख सकते हो। बात एक्चुअली में यहाँ पे चले क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन जो सभी से पूछा जाता है, चाहे आप आईएएस की नौकरी करने जाओ या फिर पीसीएस का एग्जाम दो, किसी भी चीज़ का एग्जाम दे दो भैया, सबसे पूछा जाता है tell me about yourself. देखिए हमने दृष्टि के बहुत सारे इंटरव्यू देखे भैया, तो पहला क्वेश्चन यही होता है, जो भी फातिमा नाम है या जहरा नाम है या आकाश नाम है, सुनील नाम है, सुनील अपने बारे में कुछ बताओ अगर वो हिंदी में बात कर रहा है तो, ठीक है। तो आपको अपने बारे में इंट्रोड्यूस करना है, अपनी सेल्फ के बारे में बताना है, किस तरीके से आप बताओगे, आपके पास एक प्रॉपर लहजा होना जरूरी है। सबसे पहले लहजा बोले तो लहजे को हम कह सकते हैं कम्युनिकेट करने का एक तरीका आपके पास होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं आपके सामने बिना डरे, बिना झिझके, बिना अटके कुछ बोल पा रहा हूं, इसी तरीके से आप भी एचआर के सामने, एग्जामिनर के सामने कंप्लीटली तरीके से कुछ बोल पाए, कुछ उसको समझा पाए। देखिए मैं इसका आंसर कर देता हूं। सर मेरा नाम जुनैद है, मैं डिस्ट्रिक्ट बिजनौर के वहां से आया हूं, ठीक है। या फिर आप अपना डायरेक्टली स्टेट भी बता सकते हो, लेकिन स्टेट बताने में एक बेवकूफ़ी हो जाती है, ठीक है। जैसे आपने बताया मैं यूपी से आया हूं सर, तो यूपी ना बहुत बड़ा राज्य है, ठीक है, बहुत ज़्यादा बड़ा राज्य है। अब यूपी में ना बहुत सारे जिले हैं, लगभग छिहत्तर सतहत्तर जिले हैं, तो आप तो पूछ सकता है भैया कौन से जिले से आया, तो बेवकूफ़ी वाला काम नहीं करना, आपको अपना जिले का नाम ज़रूर बताना है। अगर आप दिल्ली से हो तो अपना छोटा सा एड्रेस बता दो कि सर मैं रोहिणी सेक्टर 3 से आ रहा हूँ, या रोहिणी सेक्टर 5 से आ रहा हूँ, या शाहीन बाग से आ रहा हूँ, या सीलमपुर से आ रहा हूँ, या जहाँ से आप जा रहे हो, है ना, तो आप इजीली बता सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे कोई एजुकेशन बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपली अपना ये बताना है कि मैं कहाँ से आ रहा हूँ, मेरा नाम क्या है। अगर उन्होंने आपका नाम लेके बात की है कि जुनैद अपने बारे में कुछ बताओ, तो फिर आपको अपना नाम भी बताने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली बता दो सर मैं इस पोस्ट के लिए नौकरी करने आ रहा हूँ और मैं आपके यहाँ पर इसलिए नौकरी करना चाहता हूँ। या फिर आपको लगता है कि ये इसका आंसर बेटर नहीं है, आंसर ये इसका है, तो कमेंट्स में लिखिएगा। दूसरा क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ICICI Bank के अंदर नौकरी क्यों चाहिए? हम्म, देखिए ऐसा होता है दोस्तों, बहुत सारे बैंक हैं आज की तारीख में। अगर मैं लिस्ट के हिसाब से बात करूं तो 25 बैंक मैंने निकाल के रखे हुए हैं, ठीक है, जो ऑल इंडिया कहीं ना कहीं हमारे देश के अंदर हैं, ठीक है।
तो आपसे वो ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपको ICICI Bank के अंदर ही नौकरी क्यों चाहिए? तो देखो इसका आंसर कोई स्पेसिफिक तो है नहीं, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन चीज़ें होती हैं, लेकिन फिर भी हम यही कोशिश करते हैं कि यार अच्छे से आंसर आपको बता सकें। लेकिन फिर भी आप ऐसे कह सकते हो कि सर ICICI Bank मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है, अभी ICICI Bank बहुत तेज़ चल रहा है, बहुत अच्छे काम कर रहा है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर यह सोच लिया। तीसरी चीज़, आपके पास एक सॉलिड आंसर भी होना चाहिए कि मैं इसलिए ICICI Bank में जा रहा हूँ, ठीक है। कॉपी पेस्ट आप कर लेते हो, मैंने कुछ बता दिया, मैं इसलिए जाना चाह रहा हूँ, आपने वही उठा के पेस्ट कर दिया तो एग्जामिनर समझ जाएगा कॉपी पेस्ट कर रहा है, रटा रटाया है, नहीं समझ में आएगा उसको। तो यार एक सॉलिड आंसर अपने पास, आपके पास होना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन हमारे पास है अबाउट योर एजुकेशन। जी हाँ, देखिए आपने ना बीएससी कर रखी है, आपने एमएससी कर रखी है, या आप बीटेक किए हो या एमटेक किए हो, तो आपसे पूछ सकता है भैया बीटेक करने के बाद आप बैंक में आना क्यों चाह रहे हो, या बीएससी करने के बाद बैंक में आना क्यों चाह रहे हो। तो दोस्तों इसका भी एक सॉलिड आंसर, एक अच्छा आंसर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। उसी के साथ साथ क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारे पास है, सेल्स को इंप्रूव करने के कुछ तरीके हमें आप बताइए। जी हाँ, ये अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको ज़रूर सुनिएगा। लेकिन उससे पहले एक चीज़ बता दूं, अगर आप फ्रेशर हैं या फिर आपके पास एक्सपीरियंस है और आप जॉब लेना चाहते हो ICICI Bank के अंदर या फिर HDFC Bank के अंदर या फिर कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर, एक्सिस बैंक के अंदर, और आप अप्लाई किए जा रहे हो, अप्लाई पे अप्लाई किए जा रहे हो, आपको रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, या फिर आपको ऐसा लगता है कि यार क्या ही करें हम, कैसे करें, तो आपके पास एक चीज़ की कमी है, एक चीज़ आपकी ख़राब है, वो है आपका रिज्यूमे। तो यार एक अच्छा रिज्यूमे होना चाहिए। अच्छे रिज्यूमे के लिए आप हमसे बनवा सकते हो, नंबर ये आ रहा, बहुत ही कम कॉस्ट है, मात्र टू हंड्रेड रुपीज़, बढ़िया देंगे आपको प्रोफेशनल, आपकी नौकरी लगने के चांसेस होंगे एट्टी टू नाइन्टी परसेंट। एक बार कॉन्टैक्ट करके देख लेना, अगर पसंद आए तो ठीक है, नहीं आए तो पैसे वापस। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारे पास है, आपको सेल्स को इंप्रूव करना है, क्या आपके पास तरीके हैं, कैसे करोगे? देखिए दोस्तों, सेल्स को इंप्रूव करने के लिए मैं आपको एक ही सजेशन देना चाहूँगा कि आप अपने रिलेशनशिप को बिल्ड कर लेना, ठीक है। अपने विजिटिंग कार्ड छपवा लेना या आप अपने क्लाइंट को व्हाट्सअप पे ले लेना, ठीक है। जब आपकी रिलेशनशिप बहुत अच्छी होती है किसी के साथ तो यार वो बंदा ना जान देने के लिए हाजिर होता है, ठीक है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, कोई लड़की है और एक लड़का है, वो दोनों आपस में एक रिलेशनशिप में पागल हो रखे होते हैं दोनों के दोनों। तो यहाँ पर आप सोच सकते हो अपने माँ से लड़ रही हो, अपने बाप से लड़ रहा है, नहीं मेरे को वहीं शादी करनी है, नहीं ये करना है, नहीं वो करना है। तो अगर आपका भी क्लाइंट से एक अच्छा रिलेशन, एक अच्छा रिश्ता बिल्ड हो जाता है, तो यार क्लाइंट को क्या हो जाता है, एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट हो जाता है। जीएफ एंड बीएफ में भी यही होता है कि ट्रस्ट के बेस पे चीज़ें बहुत ज़्यादा चल रही होती हैं, वो उसके लिए कुछ कर रहा है, वो उसके लिए कुछ कर रहा है, तो यार रिलेशनशिप बहुत ज़रूरी होता है एक कस्टमर और एक दुकानदार के बीच में, ठीक है। तो आप भी अपने एचआर से कह देना कि सर मैं सबसे पहले मेहनत करूंगा अपने रिलेशनशिप को बिल्ड करने में, क्लाइंट एंड मेरे बीच में एक तगड़ा रिलेशन होगा, देन हम सेल्स क्या कुछ भी अचीव कर सकते हैं, इनहेंस भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। जी हाँ, ICICI Bank की हिस्ट्री से आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ICICI Bank का एचआर कौन है, ICICI Bank का हेड कौन है, जनरल मैनेजर कौन है, सीईओ कौन है, मालिक कौन है। तो आपको ICICI Bank की हिस्ट्री थोड़ी पढ़ के जानी चाहिए। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग ना इंटरव्यू देने चले जाते हैं और उनको ना भाई बिल्कुल तैयारी करके नहीं जाते यार, और फिर रिजेक्ट होकर जाते हैं, फिर कहते हैं भैया आपका सीवी बेकार है, आपका ये बेकार है।
बिल्कुल बेकार नहीं है, हमारे रिज्यूमे से लोग जॉब ले रहे हैं एक्चुअली। तो यार थोड़ी तैयारी तो आपको इंटरव्यू की करके जानी चाहिए, ठीक है। तो आप ICICI Bank की हिस्ट्री को पढ़ के जाइएगा, पता नहीं कौन सा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए। अगर आपने 99% एक्यूरेट आंसर नहीं भी दिया, आपने लगभग 70% आंसर सही दे दिए, तो भी आपको सिलेक्शन हो जाएगा ICICI Bank में। आज की तारीख में मैं इसलिए तारीफ कर रहा हूँ भैया ICICI Bank की, बहुत तेज़ चल रहा है, बहुत अच्छे चल रहा है और बहुत जल्दी नंबर 2 पे भी आ सकता है, ठीक है। वैसे तो ICICI Bank वाले कहते हैं कि भैया हम नंबर 1 है, लेकिन नंबर 1 तो HDFC है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास share market, stock exchange, option trading, इसके अलावा और भी बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। आपसे क्वेश्चन हो सकता है इसके बारे में भी कि बताओ ज़रा कुछ क्या होती है शेयर मार्केट। तो यार शेयर मार्केट का नॉलेज थोड़ी ले लेना, फ्री में बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर ज्ञान मिल रहा है, तो पढ़ के जाना, सुन के जाना, लिख के जाना। किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से याद करने के लिए आप उसका नोट्स बना लो। एक बार नोट्स आपने बना लिया, आपके दिमाग में बस जाएंगी चीज़ें, फिर इधर उधर नहीं जाएंगी। किसी भी यूट्यूबर का वीडियो देखने से पहले पेपर एंड पेन लेके बैठा करो, क्योंकि नोट्स बनाए चलोगे आप चीज़ों को स्किप नहीं करोगे। मैं भी अगर किसी वीडियो की तैयारी करता हूँ, बहुत अच्छे से नोट्स बनाता हूँ, then एक वीडियो देता हूँ। तो यार मैं कम इलझता हूँ, कम चीज़ें गलत बोलता हूँ और ज़्यादातर चीज़ें सही बोलता हूँ, वन टेक में सारा काम निपटा देता हूँ। तो यार यही है पावर नोट्स बनाने की। इसी के साथ question number 7, question in your resume. जी हाँ, मान लो हमने आपका एक रिज्यूमे बना के दिया, अगर आप वही साइबर कैफे से बनवाते हो तो वो तो आपको कॉपी पेस्ट करके दे देगा, ठीक है। तो यार उसके अंदर से भी आपसे कोई ना कोई क्वेश्चन किया जा सकता है, ठीक है। तो आपको अपने रिज्यूमे को रीड करके जाना है, ठीक है, पढ़ के जाना है, क्योंकि यार बहुत सारे क्वेश्चन ना ऐसे हो सकते हैं जो आपका एग्जामिनर आपके सीवी के अंदर से भी निकाल सकता है। जैसे आपने लिखा हुआ है बिजनेस एनालिस्ट, ठीक है, तो वो पूछ सकता है कि क्या काम करता है बिजनेस एनालिस्ट, क्या आपने क्यों लिख दिया ये, क्यों मेंशन किया हुआ है, इसका मीनिंग क्या है, एनालिस्ट क्या क्या होता है। तो आप ना एक काम करना, जब आपको हम रिज्यूमे बना कर देंगे उसको रीड करना, गूगल करना, जहां से हो सके उसमें जो कीवर्ड्स लिखे हुए हैं, उसमें जो आपका ऑब्जेक्टिव है, करियर ऑब्जेक्टिव है, सब कुछ पढ़ के जाना, क्योंकि क्वेश्चन आपके रिज्यूमे में से भी निकाल सकता है एचआर या फिर हायरिंग मैनेजर। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 8, और ये क्वेश्चन नहीं है, ये एक मेरी आपको राय है जो कि आपको बहुत ध्यान से सुननी चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं भैया, बोलने में ना बिलीव रखते हैं, फड़ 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 बोल देते हैं। नहीं करना आपको, बिल्कुल नहीं करना आपको। एग्जामिनर ने आपसे पूछा जुनैद अपने बारे में कुछ बताओ, तो थोड़ा सा ना एक सांस ले लो, आपकी जो सांस है उसको थोड़ा नीचे जाने दो, फिर एक बार ऊपर आने दो, फिर आपको बताना है जुनैद एक्चुअली में क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है। फड़ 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 आंसर नहीं देना। आपको यहाँ पर सुनना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आप आंसर भी कर रहे हो, जल्दी जल्दी भी कर रहे हो तो गलत कर रहे हो, ठीक है। आंसर करो, रिलैक्स, काम डाउन, और फिर आंसर करो, अच्छे से आंसर करो, ब्रीफ आंसर करो, ठीक है, ये बात है। तो सुनना ज़रूरी है। उसी के साथ साथ question number 9, current affair knowledge, यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। आ, देखिए अभी हमारे देश में अडानी का डाउनफॉल आ रखा था, उससे पहले और भी चीज़ें हो रखी थी, क्रिप्टो चल रहा था देश के अंदर, अच्छा खासा चीज़ें कर रहा था, लेकिन फिर वो एकदम से डाउन हो गया। इस तरीके से देश के अंदर कुछ ना कुछ चीज़ें चलती रहती हैं, देश को छोड़ो विदेशों में चलती रहती हैं।
तो आपको फाइनेंस सेक्टर का करंट नॉलेज होना ज़रूरी है। नॉट फाइनेंस, सभी सेक्टर का करंट नॉलेज होना ज़रूरी है। कहाँ से लोगे? गूगल पर सारी चीज़ें अवेलेबल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो करंट की सिचुएशन में जो भी चल रहा है आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ साथ क्वेश्चन नंबर टेन, दसवां क्वेश्चन हमारे पास अब तक के क्वेश्चन से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका भी एक सॉलिड आंसर आपके पास होना ज़रूरी है। क्या है? आपको यही जॉब क्यों चाहिए? यार जब मैंने एग्जामिनर से पूछा, ICICI Bank के एचआर से पूछा क्या ये क्वेश्चन सही है, आप लोगों से पूछते भी हो कि आपको यही जॉब क्यों चाहिए, तो उसने ना ये बोला कि जुनैद ये क्वेश्चन हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर रखते हैं, आपको यही जॉब क्यों चाहिए भैया ये तो बता दो, ठीक है। तो यार आपको ना पता होना चाहिए यही जॉब क्यों चाहिए। इसका मैं आपको अगर थोड़ा सा मीनिंग बता दूं इस क्वेश्चन का तो आप समझ जाएंगे। एग्जामिनर आपसे ये पूछ रहा है आप इस पोस्ट के बारे में क्या जानते हो, ठीक है। जैसे आप रिलेशनशिप मैनेजर की पोस्ट पे जा रहे हो, आपने कहा सर मेरे को इसी पोस्ट पे नौकरी चाहिए रिलेशनशिप मैनेजर की, या फिर एग्जामिनर ने पूछा आपको इसी पोस्ट पे नौकरी चाहिए, तो आपको सिंपली बताना है कि मैं रिलेशनशिप मैनेजर की पोस्ट पे ये चीज़ को जानता हूँ, इस चीज़ को जानता हूँ, इस चीज़ को जानता हूँ और ये काम मैंने इसलिए किया है, इसलिए मुझे इसी पोस्ट पे चाहिए, मुझे एक्सपीरियंस इस चीज़ का, एक्सपीरियंस भी नहीं है तो मुझे पता है रिलेशनशिप मैनेजर की पोस्ट पे क्या काम होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो। फिलहाल इस वाले वीडियो से आपको कितनी हेल्प मिली, कितने परसेंट हेल्प मिली, 10 से लेकर 100 के बीच आप कमेंट्स में लिख के जाइएगा, प्लीज़ लिख के जाइएगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा, नेक्स्ट वीडियो और बनाने की कोशिश करेंगे। अगर आप ऐसे चले जाते हो भाई 1 से 10 सेकंड लगेंगे आपको, प्लीज़ लिख के जाइएगा 10% से लेकर 100% के बीच में आपको कितनी हेल्प मिली इस वीडियो से। और ये क्वेश्चन सीरियसली बोल रहा हूँ, एचआर ने मेरे को बताया था, इनमें से 8 क्वेश्चन मिक्स कर दिया मैंने, वो एक अलग बात है, लेकिन हाँ ICICI Bank के एचआर से डिस्कस करने के बाद हमने ये 10 क्वेश्चन बनाए आपके लिए। Please hit the like button, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है यार एक वीडियो के पीछे, आपका कुछ नहीं जा रहा है दोस्तों, एक लाइक तो कर दीजिए प्लीज अगर वीडियो अच्छा लगा है। साथ ही साथ कमेंट्स जरूर करके जाइएगा, कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हो, किस नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हो, कमेंट्स में लिखिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, अगर आपके यार दोस्त हैं उनसे भी करवा दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।